Welcome back everyone, welcome to civil services study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 39 है। डेली प्रैक्टिस सेट का UPPCS की ये टेस्ट सीरीज चल रही है। हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। 38 इसके टेस्ट ऑलरेडी कंप्लीट हो गए हैं। उसकी हमने Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर 38 39 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। इन सभी टेस्ट वीडियोस का आप Pdf प्राप्त कर सकते हो और फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो जो हमारी चल रही है Telegram पर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न क्या है, इसमें 20 प्रश्न हैं और UPPCS की प्रारंभिक परीक्षा में जीएस पेपर 1 में 150 प्रश्न आते हैं। ठीक है, 1/3 की माइनस मार्किंग होती है। और दूसरा जो पेपर होता है वो जीएस पेपर 2 के नाम से होता है, जिसको सी सेट का पेपर बोलते हैं। उसमें 100 प्रश्न आते हैं। 100 प्रश्न में से जो है 33 प्रश्न सही करने पड़ते हैं। वो क्वालिफाइंग है। सेकंड वाला मेरिट जो बनती है वो इन्हीं 150 प्रश्न की बनती है, यानी पेपर 1 की बनती है। तो एग्ज़ाम तक ये सीरीज़ चलेगी, जब तक एग्ज़ाम होगा तो प्रैक्टिस करते रहिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 1 पर आ जाइए। भारत का पहला जो मॉस गार्डन है वो किस राज्य में स्थापित किया गया है? India's first, first moss garden has been establish in which state. हर वो चीज़ जो करंट से रिलेट करती है और पहली है, इंपॉर्टेंट है परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसका उत्तर क्या है? इसका उत्तर है उत्तराखंड राज्य। तो उत्तराखंड राज्य में नैनीताल जिले के खुरपाताल में भारत का पहला मॉस गार्डन जो है विकसित किया गया है। इस मॉस गार्डन का उद्घाटन प्रसिद्ध जल संरक्षण कार्यकर्ता, जिनको वाटरमैन के नाम से जाना जाता है, जल पुरुष भारत का, यानी राजेंद्र सिंह, उन्होंने किया था। देखिए, ये जो मॉस प्रजातियां होती हैं वो पारिस्थितिक तंत्र के उतार चढ़ाव की संकेतक होती हैं। ठीक है, महत्वपूर्ण संकेतक होती हैं और आवास और जलवायु, जलवायु परिवर्तन के प्रति जो है अधिक संवेदनशील होती हैं। ये मॉस प्रजातियां हो गई, लाइकेन के प्लांट हो गए, सब। शेख चिल्ली का मकबरा कहाँ स्थित है? ये नंबर है, इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो। शेख चिल्ली का मकबरा हरियाणा में है ये। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। तो शेख चिल्ली एक जो है बड़े विद्वान, सम्मानित सूफी संत और एक आध्यात्मिक शिक्षक थे। शेख चिल्ली का मकबरा हरियाणा के कुरुक्षेत्र के बाहरी इलाके में एक ऊपरी टीले पर बनाया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? भारतीय सेना दिवस 15 जनवरी को, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती 23 जनवरी को, राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 26 जनवरी।
देखिए, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस का मिलान यहाँ पर सही सुमिलित नहीं हुआ है। राष्ट्रीय पर्यटन दिवस जो है वो 25 जनवरी को मनाया जाता है, 26 जनवरी को नहीं। राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी सही है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती 23 जनवरी सही है और भारतीय सेना दिवस 15 जनवरी सही है। तो राष्ट्रीय पर्यटन दिवस जो है वो 25 जनवरी को मनाया जाता है, 26 जनवरी को नहीं। और 25 जनवरी को ही राष्ट्रीय मतदान दिवस भी मनाया जाता है। 26 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय गणतंत्र दिवस। तो एक आधा दिवस इंपॉर्टेंट है, पूछ लेता है, ठीक है, मैच करने के लिए या तो एक पूछेगा या चार चार का बना के पूछेगा। इस बार चार बना के पूछे थे 12 जून को UPPCS की प्रारंभिक परीक्षा में। ये करंट से रिलेट करता प्रश्न है कि वर्ष 2021 में थोल वन्यजीव अभ्यारण्य और बांधवाना आर्द्रभूमि क्षेत्र को रामसर स्थल का दर्जा दिया गया। आपको बताना है कि ये दोनों जो है निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित हैं? गुजरात में, पंजाब में, हिमाचल प्रदेश में या मध्य प्रदेश में। प्रश्न देखिए, किसी भी तरह से पूछा जा सकता है, घुमा फिरा कर, हर तरह से तैयार रहिएगा। इसका आंसर है गुजरात। तो गुजरात के कुछ रामसर स्थल, ठीक है, जिनको समय के अनुसार रामसर स्थल में शामिल किया गया, जैसे कि एक है नाल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य गुजरात का है, 2012 में रामसर स्थल का इसको दर्जा मिला। थोल वन्यजीव अभ्यारण्य को 2021 में मिला है और बांधवाना आर्द्रभूमि क्षेत्र को भी 2021 में मिला है। और अभी हाल ही में खिजड़िया पक्षी अभ्यारण्य जो गुजरात का है उसको 2022 में रामसर स्थल में शामिल किया गया है। 2022 में दो हैं, एक गुजरात का है और दूसरा उत्तर प्रदेश का है। कल के टेस्ट में कराया था। ये प्रश्न Polity से रिलेट करता है, Polity का प्रश्न है। वन्य जीवों एवं पक्षियों का संरक्षण संविधान की निम्नलिखित में से किस सूची का विषय है? Protection of wild life and birds. देखिए, कभी ये राज्य सूची का विषय था, लेकिन एक संविधान संशोधन होता है, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976, उसके द्वारा इसको समवर्ती सूची में डाल दिया गया। तो वर्तमान में समवर्ती सूची का विषय है ये 1976 के बाद से। तो सी है इसका आंसर। तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा शिक्षा को, ठीक है, यानी एजुकेशन को, वन को यानी फॉरेस्ट को, वन्य जीवों एवं पक्षियों का संरक्षण यानी protection of wild life and birds, नापतोल को और न्याय प्रशासन को, ठीक है, मेजरमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन को, इन सभी को और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अलावा सभी न्यायालयों के गठन और संगठन के विषय को जो है राज्य सूची से समवर्ती सूची में जो है स्थानांतरित किया गया।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों के तहत राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रीय गान का आदर करने की बात कही गई है, संरक्षण करने की बात की गई है, सम्मान करने की बात की गई है, इनमें से कोई नहीं। ये इस तरह से ही प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, एग्जैक्ट पॉइंट टू पॉइंट कौन सा शब्द रखा गया है वहाँ पर। तो संरक्षण की बात नहीं की गई है, सम्मान की बात नहीं की गई है, आदर करने की बात की गई है। ठीक है, एग्जैक्ट जो वर्ड है उससे रिलेट करते हुए प्रश्न भी बन सकता है। तो आदर करने की बात की गई है, क्या है वो? पहला ही है ये, पहला आपका फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, संविधान का पालन करना, उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्र ध्वज और राष्ट्रगान का आदर करना। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से किन स्थानों पर डचों ने अपने व्यापारिक अड्डे स्थापित किए थे? नागपट्टनम, मछलीपट्टनम, सूरत, भरूच, आगरा, कोचीन, अहमदाबाद, पटना या सभी? क्या होगा इसका आंसर? मछलीपट्टनम में किए थे, नागपट्टनम में किए थे, सूरत, भरूच में भी किए थे, कोचीन, अहमदाबाद, पटना, आगरा सभी हो जाएगा तो डी। तो भारत में डचों के द्वारा प्रमुख व्यापारिक केंद्र नागपट्टनम, चिनसुरा, मछलीपट्टनम, सूरत, भरूच, आगरा, कोचीन, अहमदाबाद, पटना आदि थे, इसलिए विकल्प डी करेक्ट है। कभी प्रोजेक्ट टाइगर तो कभी प्रोजेक्ट एलिफेंट, ये सब पूछ लिया जाता है। प्रोजेक्ट हाथी की शुरुआत कब हुई थी भारत सरकार में, भारत सरकार के द्वारा? प्रोजेक्ट जो टाइगर है वो तो 1973 का, प्रोजेक्ट एलिफेंट है उन्नीस सौ बयानवे का, 1992 सी। तो प्रोजेक्ट हाथी की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में भारत सरकार के पर्यावरण और वन मंत्रालय द्वारा जंगली एशियाई हाथियों की मुक्त आबादी के लिए राज्यों द्वारा वन्य जीव प्रबंधन प्रयासों के लिए वित्त और तकनीकी सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से की गई थी। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं धर्मत के युद्ध पर। धर्मत का युद्ध निम्नलिखित में से किसके बीच लड़ा गया था? देखिए, मराठा अफगान के बीच तो नहीं, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था, पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था मराठा और अफगान के बीच, जिसमें अफगान जीत गए, मराठे हार गए। जो धर्मत का युद्ध हुआ था वो हुआ था औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच में, तो सी है इसका आंसर। देखिए, मध्य प्रदेश में उज्जैन के निकट स्थित धर्मट, धर्मत नामक स्थान पर 15 अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन को औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच में युद्ध लड़ा गया और इस युद्ध में जोधपुर के राजा जसवंत सिंह ने दारा शिकोह की तरफ से तथा मुराद ने औरंगजेब की तरफ से भाग लिया। धर्मत के युद्ध में औरंगजेब की स्थिति को काफ़ी सुदृढ़ बना दिया। धर्मत के युद्ध ने औरंगजेब की स्थिति को काफ़ी सुदृढ़ बना दिया और शाही सेना की पराजय से दारा शिकोह की दुर्बलता जो है प्रकट हुई।
क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। दक्कन के विद्रोह के बाद ग्रामीण ऋणग्रस्तता से निपटने हेतु कृषि बैंकों की स्थापना का प्रस्ताव किसने दिया? किसने दिया था? Lord Cornwallis, Lord Dalhousie, Lord Ripon या सर विलियम बेडनबर्न? एक प्रश्न बड़ा पूछते हैं कि भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता किसको कहा जाता है, तो उसका उत्तर लॉर्ड रिपन है। ठीक है, पुलिस सेवा का पिता, सिविल सेवा का पिता भारत में लॉर्ड कॉर्नवालिस है। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यानी राज्य हड़प नीति लेकर आया डलहौजी। यहाँ उत्तर है सर विलियम बेडरबर्न। तो सर विलियम बेडरबर्न ने दक्कन के विद्रोह के बाद ग्रामीण ऋणग्रस्तता के विरुद्ध उपाय के रूप में कृषि बैंकों की स्थापना का प्रस्ताव दिया। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। फादर ऑफ जेनेटिक्स यानी अनुवांशिकता के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? सभी को पता होगा इसका आंसर। इसका उत्तर है ग्रेगर जॉन मेंडल। तो जॉन मेंडल को फादर ऑफ जेनेटिक्स अर्थात अनुवांशिकता के पिता के रूप में जाना जाता है। ठीक है, कई वर्षों तक मटर के पौधों पर प्रयोग किए थे इन्होंने। तीन नियम दिए थे, स्वतंत्रता का नियम और प्रभाविता का नियम और एक अपव्यूहन का नियम है। आप पृथक्करण का नियम, प्रभाविता का नियम और स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम दिया था इन्होंने। बारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? कौन सा एक सही है? तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर। देखिए, पौधे सूर्य के प्रकाश से प्राप्त ऊर्जा को कार्बोहाइड्रेट के रूप में संग्रहित भोजन में परिवर्तित करते हैं। पौधों में पर्णहरिम होता है यानी क्लोरोफिल। इसमें तो सोचने की बात ही नहीं है, बिल्कुल होता है। पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं होती। सेल वॉल तो होती है पादप कोशिकाओं में, प्लांट सेल में होती नहीं क्या? ये गलत है, सेलुलोज की बनी होती है, होती है। पहला सही है, दूसरा सही है, तो तीसरा वाला सही नहीं है। सब सही है नहीं, थर्ड वाले को एलिमिनेट करेंगे हमको क्योंकि दूसरा भी सही है, तो बी है आंसर। तो प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस की हम बात करें तो पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है जिसे क्लोरोफिल कहा जाता है। यह पत्तियों को सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा को पकड़ने में मदद करता है। अब देखिए, इस ऊर्जा का उपयोग जो है कार्बन डाइऑक्साइड और पानी को, भोजन को, पानी से भोजन को संश्लेषित यानी तैयार करने के लिए किया जाता है, जो कि भोजन का संश्लेषण सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है, इसलिए इसे प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल, कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन बनता है। ठीक है, हरे पौधे हो गए, हरे शैवाल हो गए, साइनोबैक्टीरिया हो गए, प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को सामान्यतः लिखा जाता है कुछ इस तरह से। ये पूछ ली जाती है कभी-कभी सीधी रिएक्शन, ठीक है, फिल करने के लिए, भरने के लिए। C six O two Six C O two plus six H two O plus सूर्य का प्रकाश यानी सनलाइट बनेगा क्या? C six H one two zero six plus six O two. देखिए, पौधों की कोशिकाओं में उनकी रक्षा करने और उन्हें कठोर संरचना बनाने के लिए एक कोशिका भित्ति होती है, सेल वॉल होती है। तो तीसरा वाला स्टेटमेंट है वो गलत है। तो अगर स्पष्टीकरण हम निकालें तो पहला वाला करेक्ट हो गया, दूसरा वाला करेक्ट हो गया, तीसरा वाला इनकरेक्ट होगा, क्योंकि पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? सूची एक, सूची दो, पित्तरस, अग्नाशय रस, लाइपेज, टाइलिन। वसा का पाचक एंजाइम अग्नाशय द्वारा स्रावित, यकृत द्वारा स्रावित, लार का पाचक एंजाइम। सुमेल करना ए का बी, ये क्या होगा? सी डी। देखिए, पित्तरस जो होता है वो यकृत द्वारा स्रावित होता है, यानी बाइल जूस जो है वो लिवर द्वारा सिक्रेशन होता है उसका। अग्नाशय रस अग्नाशय द्वारा स्रावित होता है तो बी का बी हो जाएगा, बी का टू हो जाएगा। लाइपेज वसा का पाचक एंजाइम है तो सी का वन हो जाएगा। और टाइलिन जो है लार का पाचक एंजाइम है, यानी इसका जो आंसर बनना चाहिए वो ए का हो गया थ्री और बी का हो गया टू, सी का हो गया फोर, डी का हो गया फोर और सी का हो गया वन। किसमें है वो? वो है सी में। ए का थ्री, सी का वन, बी का टू, डी का फोर। तो देखिए जो पित्त रस है यानी जो बाइल जूस है वो लिवर द्वारा निकलेगा, ठीक है, उसका सिक्रेशन लिवर से होगा। अग्नाशय रस का अग्नाशय द्वारा होगा, यानी पेनक्रियाटिक जूस जो है पेनक्रियास से निकलेगा। लाइपेज वसा पाचक एंजाइम है वो, ठीक है, लाइपेज जो है डाइजेस्टिव एंजाइम ऑफ फैट्स है। टाइलिन की बात करें तो लार का पाचक एंजाइम है, यानी digestive enzyme of saliva. Question number six fourteen पर आ जाइए। विभिन्न पशुओं के श्वसन अंग के संबंध में कौन सा एक सही सम्मिलित नहीं है? यह है पशु, यह इनके श्वसन अंग। केंचुए का केवल त्वचा, वेल का फेफड़े, कॉकरोच का ट्रैकिया, मेढक का केवल त्वचा। देखिए कॉकरोच के सामने ट्रैकिया लिखा, वेल के सामने फेफड़े लिखा। वेल एक स्तनधारी है तो बिल्कुल फेफड़ों से करेगा, कॉकरोच ट्रैकिया सही है। अब केचुए के सामने केवल त्वचा क्यों लिखा है? ये कंफ्यूज करने के लिए होते हैं ऐसे स्टेटमेंट, ठीक है। मेढक के सामने केवल त्वचा लिख दिया, केचुए के सामने केवल त्वचा लिख दिया। अगर किसी एक के सामने केवल त्वचा होता तो इंडिकेट कर जाता था स्टूडेंट को कि हाँ भाई यही उत्तर हो सकता है, लेकिन यहाँ दो में लिखा कन्फ्यूज़न करने के लिए। तो केंचुआ जो है केवल त्वचा द्वारा ही श्वसन करता है, ये इस बात सत्य है। लेकिन जो मेढक है, ठीक है, वो त्वचा द्वारा भी करता है, वो फेफड़ों के द्वारा भी करता है, क्योंकि मेढक एम्फीबियन है, इसलिए डी वाला स्टेटमेंट जो है वो गलत है। केवल नहीं होना चाहिए यहाँ पर, त्वचा होता तो सही हो जाता।
तो डी वाला स्टेटमेंट गलत होगा। ये विभिन्न पशुओं के श्वसन अंग है या जीव जंतुओं के। तो जो केचुआ है वो त्वचा के द्वारा करता है, सही है। और अब इसको केबल भी लिख दो तब भी सही हो जाएगा वो, ठीक है। और व्हेल जो है मैमल है तो फेफड़ों के सही है, ठीक है। मकड़ी हो गई, स्कॉर्पियन हो गई, ये बुक लंग्स के द्वारा, बुक लंग्स के द्वारा, बुक लंग्स के द्वारा। कॉकरोच ट्रैकिया के द्वारा सही है। जो टेडपोल है, मछली है, झींगा है, वो गलफड़ों के द्वारा करता है। जो मेढक है वो त्वचा से भी कर सकता है, फेफड़ों से भी कर सकता है और मुख गुहा से भी कर सकता है। इसलिए डी वाला स्टेटमेंट गलत था हमारा वहाँ पर। देखिए जो उभयचर होते हैं, जो स्तनधारी होते हैं, जो पक्षी होते हैं, फेफड़ों के द्वारा करते हैं। उभयचर यानी एम्फीबियन जो जल थल दोनों में रह सकता है। इसकी Pdf मिलेगी आपको पेड ग्रुप में, उससे अच्छे से पढ़ लीजिएगा। पंद्रह प्रश्न निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट है, बताने के में से कौन सा करेक्ट होगा। देखिए गलफड़ा एक श्वसन अंग है जो अधिकांश जलीय जीवों में पाया जाता है। गलफड़े जो होते हैं वो पानी से विघटित ऑक्सीजन को निकाल सकते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित कर सकते हैं। क्या ये बात सत्य है? गलफड़े को बोलते हैं गिल। ये इसका बाइलिंगुअल ट्रांसलेशन है। बिल्कुल यहाँ दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही लग रहे हैं, कोई भी गलती इसमें है नहीं, तो सी है इसका आंसर। तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। गलफड़ा एक श्वसन अंग है जो अधिकांश जलीय जीवों में पाया जाता है। गलफड़े पानी से विघटित ऑक्सीजन को निकाल सकते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू उत्सर्जित कर सकते हैं। ऑक्टोपस हो गया, स्क्वीड हो गया और क्लाउन फिश हो गया, टेडपोल हो गया, झींगा हो गया आदि में जो है गलफड़े पाए जा सकते हैं, ठीक है, यानी गिल्स होते हैं इनमें। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पृथ्वी के किस बिंदु पर गुरुत्वाकर्षण नहीं है? कहाँ पर नहीं है? At which point of the earth there is no gravity. उत्तर और दक्षिणी ध्रुव पर यानी नॉर्थ पोल साउथ पोल में, भूमध्य रेखा पर, इक्वेटर पर, समुद्र की सतह पर यानी अर्थ सरफेस मतलब सी सरफेस, और पृथ्वी के केंद्र में यानी सेंटर ऑफ द अर्थ. तो पृथ्वी के केंद्र में नहीं है, डी है इसका आंसर। देखिए पृथ्वी का केंद्र एक ऐसा है, पृथ्वी का केंद्र ऐसा है कि यदि हम उस स्थान पर हैं तो हमारे आसपास के द्रव्यमान को पृथ्वी की सतह पर संघनित माना जा सकता है, अर्थात पृथ्वी को एक गोलाकार आवरण माना जाता है। देखिए एक गोलाकार आवरण के भीतर जाने पर क्षमता में कोई बदलाव नहीं होता, और चूँकि केवल क्षमता में परिवर्तन बल आरोपित करता है तो इसका तात्पर्य क्या है कि कोई बल है ही नहीं, इसलिए गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण पृथ्वी के केंद्र में शून्य होता है। इसको पढ़ लीजिएगा Pdf से।
अब आ जाएंगे हम क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर। एक एंगस्ट्रॉम का मान होता है, माइक्रान में पूछा, याद रखिएगा, मीटर में नहीं पूछा है। एक एंगस्ट्रॉम बराबर कितने माइक्रान? दस की घात माइनस चार माइक्रान। अगर पूछता कितने मीटर तो दस की घात माइनस दस मीटर, तो दस की घात माइनस चार माइक्रान हो गया। यदि मीटर में पूछा होता तो एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस की घात माइनस दस मीटर, ठीक है, लेकिन माइक्रान में पूछा है। तो कंफ्यूजिंग पेयर यही है कि एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस की घात माइनस दस मीटर, माइक्रान में पूछे तो एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस की घात माइनस चार मीटर। देखिए एंगस्ट्रॉम की बात करें तो एंगस्ट्रॉम लंबाई की एक इकाई है जिसका उपयोग बहुत छोटी दूरी को मापने के लिए किया जाता है। एक एंगस्ट्रॉम ज़ीरो पॉइंट वन नैनोमीटर के बराबर होता है। इसका जो नाम है वो एंडर्स जोन्स एंगस्ट्रस यानी स्वीडिश भौतिक विज्ञानी थे, उनके नाम पर इसका रखा गया। एक माइक्रोन एक मीटर का एक लाखवां हिस्सा है और एक एंगस्ट्रॉम दस की घात माइनस चार माइक्रोन होता है। क्वेश्चन नंबर एटीन पर आ जाइए। इनमें से क्या रक्त का थक्का जमाने के लिए सहायक है, जमाने में सहायक है? Which of the following helps in clotting of blood? Vitamin A, vitamin D, vitamin K, vitamin folic acid लिखा है, विटामिन तो नहीं लिखा। तो प्रश्न कुछ भी पूछ सकता है, एक केमिकल नेम डाल दिया है, किसका है फॉलिक एसिड अगर पूछ ले तो विटामिन नाइन का। विटामिन के यहाँ सही उत्तर हो जाएगा, यानी फ्लोक्विनोन सी, ठीक है। Folic acid vitamin B nine का है और बायोटिन होता तो विटामिन बी सेवन का। देखिए विटामिन के वह विटामिन है जो हरी पत्तियों में, फूल गोभी और ब्रसल स्प्राउट में आपको मिलेगा। शरीर में विटामिन के रक्त का थक्का जमाने में जो है बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। यह नवजात बच्चों में रक्त के पतले करने के असर को उत्क्रम करने के लिए जो है उपयोग किया जाता है, जिनमें आवश्यक रूप से विटामिन के नहीं होता, ठीक है, उनमें जो है रक्त के थक्के जमने की समस्या के उपचार के लिए और उपचार के दौरान रक्त बहाव को रोकने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसका किसका? विटामिन के का। अच्छा, फॉलिक एसिड का जो रासायनिक नाम है वो क्या है? विटामिन बी नाइन। सबके जितने भी विटामिन हैं सबके रासायनिक नाम बता चुके हैं, ठीक है, कई कई बार उनको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन जो है धारा के तापीय प्रभाव पर आधारित नहीं है? कौन सा है इसमें? Which of the following is not based on the thermal effect of current? विद्युत ऊष्मक, और दूसरा है विद्युत बल्ब, वो भी फिलामेंट वाला, विद्युत इस्त्री यानी इलेक्ट्रिक आयरन, और माइक्रोवेव।
क्या नहीं है इसमें? माइक्रोवेव नहीं है, ठीक है, डी है इसका आंसर। तो माइक्रोवेव ओवन जो है भोजन को गर्म करने के लिए जो है सूक्ष्म तरंगों का उपयोग करता है। माइक्रोवेव ओवन के संदर्भ में आमतौर पर उपयोग की जाने वाली रेडियो तरंगों की जो आवृत्ति होती है वो 2500 मेगाहर्ट्ज़ होती है। अगर गीगाहर्ट्ज़ में देखें तो 2.5 गीगाहर्ट्ज़। देखिए, इस आवृत्ति में रेडियो तरंगें जल, वसा और शर्करा द्वारा अवशोषित होती हैं। जब उन्हें अवशोषित किया जाता है तो वे सीधे परमाणु गति या कंपन में परिवर्तित हो जाते हैं। इस प्रकार भारी गति या कंपन ऊष्मा में परिवर्तित होती है। यह है फंडा। कुछ अतिरिक्त जानकारी यदि हम देखें तो एक विद्युत ऊष्मक, विद्युत बल्ब, वो भी फिलामेंट वाला, विद्युत आयरन एक विद्युत उपकरण है जो विद्युत धारा को ऊष्मा में परिवर्तित करता है। ये जूल तापीय प्रभाव के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। एक प्रतिरोधक से गुजरने वाली विद्युत धारा उस विद्युत धारा को, उस विद्युत ऊर्जा को ताप ऊर्जा में परिवर्तित कर देती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए। बीसवां प्रश्न है, अंतिम प्रश्न है। एक पौधे की कोशिका भित्ति बनी होती है, सेलवाल की बात हो रहा है, ठीक है, सेलवाल की बात कर रहा है, किसकी बनी होती है? सेलुलोज की, कार्बोहाइड्रेट की, लिपिड की या लिपोप्रोटीन की? तो सेलुलोज की बनी होती है ये, कई बार पता चल गया होगा आपको अब तो, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो पौधों की जो कोशिका भित्ति होती है, जो सेलवाल होती है, वो सेलुलोज की बनी होती है। सेलुलोज पृथ्वी पर सबसे प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला एक स्थूल अणु है। सेलुलोज तंतु यानी फाइबर सैकड़ों ग्लूकोज अणुओं के लंबे रैखिक बहुलक होते हैं। ये तंतु या फाइबर लगभग 40 के बंडलों में एकत्रित होते हैं, जिन्हें सूक्ष्म तंतु कहा जाता है, यानी माइक्रोफिब्रिल, माइक्रोफिब्रिल सूक्ष्म तंतु। तो 20 प्रश्न थे ये, ठीक है। 7 से 8 प्रश्न इसमें इम्पोर्टेंट General Science के प्रश्न थे जो कि इम्पोर्टेंट है किसी भी स्टेट पीसीएस के लिए, चाहे वो UP-PCS की परीक्षा हो, बिहार की परीक्षा हो या उत्तराखंड पीसीएस की परीक्षा हो, हरियाणा पीसीएस हो, राजस्थान पीसीएस हो, सबके लिए, ठीक है। बीपीएससी में तो 25-25 पूछे जाते हैं, 25-26 प्रश्न जो है General Science के। 2016-17 में यह आलम था कि UP-PCS में भी 25 26 30 30 32 32 प्रश्न General Science के पूछे गए, लेकिन विगत कुछ वर्षों में, 2-3 वर्षों में General Science के प्रश्न कम हो गए, मतलब उतने कम नहीं हो गए कि पूरे ख़त्म हो गए, 15 से 18 प्रश्न तब भी आते हैं, ठीक है। यानी वो 20 का जो रेशियो है वो आज भी बना हुआ है, तो प्रैक्टिस कर लीजिएगा। इन सभी टेस्ट का आप Pdf प्राप्त कर सकते हो, फुल टेस्ट सीरीज़ प्राप्त कर सकते हो Telegram पर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, उस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। धन्यवाद।